पन्च प्रमेश्वर प्रेमचंद की कहानी जुम्मन शेक और अलगू चौधरी में गारी मित्रता थी साज हे में खेती होती थी कुछ लेन देन में भी साजा था एक को दूसरे परटल विश्वास था जुम्मन जब हज करने गए थे तब अपना घर अलगू को सौप गए थे और अलगू जब कभी बाहर जाते तो जुम्मन पर अपना घर छोड़ देते थे उनमें न खान पान का व्यवहार था न धर्म का नाता के वलविचार मिलते थे मितरता का मूल मंत्र भी यहीं है इस मितरता का जनम उसी समय हुआ जब दोनों मितर बालक ही थे और जुम्मन के पूज पिता जुम्राती उन्हें शिक्षा प्रदान करते थे अलगू ने गुरू जी की भहुत सेवा की थी खूब रकाबिया मान जी खूब प्याले धोए उनका हुक्का एक क्षण के लिए भी विश्राम न लेने पाता था क्योंकि प्रती एक चिलम अलंगू को आद घंटे तक किताबों से अलग कर देती थी अलगू के पिता पुराने विचारों के मनुश्य थे उन्हें शिक्षा की अपेक्षा गुरू की सेवा शुशुशा पर अधिक विश्वास था वह कहते थे की विद्या पढ़ने से नहीं आती जो कुछ होता है गुरू के आशिर्वाद से बस गुरू जी की कृपा द्रिष्टी चाहिए अतयव्यदी अलगू पर जुम्राती शेख के आशिर्वाद तथवा सत्संग का कुछ फल न हुआ तो यह मानकर संतोश कर लेगा कि विद्यो पारजन में उसने यथा शक्ती कोई बात उठा नहीं रखी विद्या उसके भाग यही में न थी तो कैसे आती मगर जुम्राती शेख स्वयम आशिर्वाद के कायल न थे उन्हें अपने सोटे पर अधिक भरोसा था और उसी सोटे के प्रताप से आजा असपास के गावों में जुम्राती पूजा होती थी उनके लिखे हुए रहन नामे या बैनामे पर कचहरी का मुहर्रिर भी कलम न उठा सकता था हलके काडा किया, कांस्टेबिल और तहसील का चपरासी सब उनकी कृपा की आकानक्षा रखते थे अतयवा लगू का मान उनके धन के कारण था तो जुम्मन शेख अपनी अन्मोल विद्या से ही सब के आद्रपात्र बने थे जुम्मन शेख के एक बूढ़ी खाला, मौसी, थी उसके पास कुछ थोड़ी सी मिलकियत थी परंतु उसकी निकट संबंधियों में कोई न था जुम्मन ने लंबे चौड़े वादे करके वह मिलकियत अपने नाम लिखवा ली थी जब तक दानपत्र की रजिस्ट्री न हुई थी तब तक खाला जान का खुबादर सतकार किया गया उन्हें खुब स्वादिष्ट पदार्थ खिलाए गए हलवे पुलाव की वर्षा सीकी गई पर रजिस्ट्री की मोहर ने इन खातिरदारियों पर भी मानो मोहर लगा दी जुम्मन की पतनी करीमन रोटियों के साथ कड़वी बातों के कुछ तेज तीखें सालन भी देने लगी जुम्मन शेख भी निठुड हो गए अब बेचारी खाला जान को प्रायह नित्य ही ऐसी बातें सुननी पड़ती थी बुढ़िया न जाने कब तक जियेगी दो तीन भी घे उसर क्या दे दिया मानो मोल ले लिया है बगहारी दाल के बिना रोटिया नहीं उतरती जितना रुपया इसके पैट में जोग चुके उतने से तो अब तक गाव मोल ले लेते कुछ दिन खाला जान ने सुना और सहा पर जब न सहा गया तब जुम्मन से शिकायत की जुम्मन ने स्थानी अकर्मचारी ग्रिहस्वामी के प्रबंध में दखल देना उचित न समझा कुछ दिन तक और योही रोध होकर काम चलता रहा अंत में एक दिन खाला ने जुम्मन से कहा बेटा तुम्हारे साथ मेरा निर्वाह न होगा तुम मुझे रुपय दे दिया करो मैं अपना पका खा लूंगी जुम्मन ने दृष्टता के साथ उत्तर दिया रुपय क्या यहां फलते हैं खाला ने नमरता से कहा मुझे कुछ रूखा सूखा चाहिए भी की नहीं जुम्मन ने गंभीर स्वर से जवाब दिया तो कोई यह थोड़े ही समझा था कि तुम मौत से लड़कर आई हो खाला बिगड गई उन्होंने पंचायत करने की धमकी दी जुम्मन हसे जिस तरह कोई शिकारी हिरन को जाल की तरप जाते देखकर मन ही मन हसता है वह बोले हाँ, जरूर पंचायत करो फैसला हो जाए मुझे भी यह रात दिन की खट-खट पसंद नहीं पंचायत में किसकी जीत होगी इस विशय में जुम्मन को कुछ भी संदेह न था आसपास के गावों में ऐसा कौन था जो उसकी अनुग्रहों का रिनी न हो ऐसा कौन था जो उसको शत्रू बनाने का साहस कर सके किस में इतना बल था जो उसका सामना कर सके आसमान के फरिष्टे तो पंचायत करने आवेंगे नहीं इसके बाद कई दिन तक बुढ़ी खाला हाथ में एक लकड़ी लिये आसपास के गावों में दोड़ती रही कमर जुक कर कमान हो गई थी एक-एक पग चलना दूभर था मगर बाता पड़ी थी उसका निर्णय करना जरूरी था बिरला ही कोई भला आदमी होगा जिसके सामने बुढ़िया ने दुख के आसू न बहाए हाँ किसी ने तो योही उपरी मन से हुँह करके टाल दिया और किसी ने ये सन्याय पर जमाने को गालिया दी कहा कबर में पाव लटके हुए हैं आज मरे कल दूसरा दिन पर हवस नहीं मानती अब तुम्हें क्या चाहिए रोटी खाओ और अल्लाह का नाम लो तुम्हें अब खेती बारी से क्या काम है कुछ ऐसे सज्जन भी थे जिन्हें हास सेरस के रसास वादन का अच्छा अवसर मिला जुकी हुई कमर पोपलाम मुह संके से बाल इतनी सामगरी एकत रहों तब हसी क्यों ना आवे ऐसे न्याय प्रिय, दयालू, दीनवत, सल्पुरुष बहुत कम थे जिन्होंने उस अबला के दुखडे को गौर से सुना हो और उसको सांत्वना दी हो चारों और से घुम घाम कर बेचारी अलगू चौधरी के पास आई लाठी पटक दी और दम लेकर बोली बेटा, तुम भी दम भर के लिए मेरी पंचायत में चले आना अलगू मुझे बुला कर क्या करोगी, कई गाव के आदमी तो आवेंगे ही खाला अपनी विपद तो सब के आगे रो आई, अब आने ना आने का अक्तियार उनको है अलगू यो आने को आजाऊंगा, मगर पंचायत में मुह न खोलूंगा खाला क्यों बेटा, अलगू अब इसका क्या जवाब दूँ, अपनी खुशी, जुम्मन मेरा पुराना मित्र है उससे बिगार नहीं कर सकता खाला बेटा, क्या बिगार के डर से इमान की बात न कहोगे? हमारे सोय हुए धर्म ज्यान की सारी समपत्ती लुट जाए, तो उसे खबर नहीं होती परंतु ललकार सुनकर वह सचेत हो जाता है, फिर उसे कोई जीत नहीं सकता अलगू इस सवाल का कोई उत्तर न दे सका, पर उसके हृदय में ये शब्द गूंज रहे थे क्या बिगार के डर से इमान की बात न कहोगे? संधिया समयक पेड के नीचे पंचायत बैठी, शेख जुम्मन ने पहले से ही फर्ष बिचा रखा था उन्होंने पान, इलाइची, हुक्के तंबाकु आदी का प्रबंध भी किया था, हाँ वह स्वय मलबत्ता अलगू चौधरी के साथ जरा दूर पर बैठे हुए थे जब पंचायत में कोई आ जाता था, तब दबे हुए सलाम से उसका स्वागत करते थे जब सूर्यस्थ हो गया और चिडियों की कल्रवयुक्त पंचायत पेडो पर बैठी तब यहां भी पंचायत शुरू हुई, फर्ष किये के कंगुल जमीन भर गई पर अधिकान्ष दर्शक ही थे निमंत्रित महाशियों में से केवल वे ही लोग पधारे थे, जिन्हें जुम्मन से अपनी कुछ कसर निकालनी थी एक कोने में आग सुलग रही थी नाईता बढ़ तोड चिलम भर रहा था यह निर्णय करना असंभव था कि सुलगते हुए उपलों से अधिक धुआ निकलता था या चिलम के दमों से लड़के इधर उधर दोड रहे थे कोई आपस में गाली गलोज करते और कोई रोते थे चारों तरफ कोला हलमच रहा था गाव के कुते इस जमाव को भोज समझ कर जुंड के जुंड जमा हो गए थे पंच लोग बैठ गए तो बूरी खाला ने उनसे विन्ती की पंचो आज तीन साल हुए मैंने अपनी सारी जायदाद अपने भांजे जुमन के नाम लिख दी थी इसे आप लोग जानते ही होंगे जुमन ने मुझे ताहयात रोटी कपड़ा देना कबूल किया साल भर तुम मैंने इसके साथ रोध होकर काटा पर अब रात दिन का रोना नहीं सहा जाता मुझे नपैट की रोटी मिलती है नातन का कपड़ा बेकस बेवा हूँ कचहरी दरबार नहीं कर सकती तुम्हारे सिवा और किसको अपना दुख सुनाओं तुम लोग जो राह निकाल दो उसी राह पर चलूँ अगर मुझे में कोई एब देखो तो मेरे मुह पर थपड़ मारो जुम्हार में बुराई देखो तो उसे समझाओ क्यों एक बेकस क्याह लेता है मैं पंचों का हुक्म सिर माथे पर चड़ाऊंगी रामधन मिशर जिनके कई असामियों को जुम्हार ने अपने गाव में बसा लिया था बोले जुम्हार मियां किसे पंच बदते हो अभी से इसका अनिप्टारा कर लो फिर जो कुछ पंच कहेंगे वही मानना पड़ेगा जुम्हार को इस समय सदस्यों में विशेश करवे ही लोग दीख पड़े जिनसे किसी न किसी कारण उनका वैमनस सिथा जुम्हार जान जुम्हार जुम्हार के आकषिप को समझ गई वह बोली बेटा, खुदा से डरो, पंच न किसी के दोस्त होते हैं, न किसी के दुशमन कैसी बात कहते हो, और तुम्हारा किसी पर विश्वास न हो, तो जाने दो, अलगू चौधरी को तो मानते हो, लो, मैं उन्ही को सरपंच बदती हूँ, जुम्मन शेक हानन्द से फूल उठे, परन्तु भावों को छिपा कर बोले अलगू ही सही, मेरे लिए जैसे रामधन वैसे अलगू, अलगू इस जहमेले में फंसना नहीं चाहते थे, वे कन्नी काटने लगे, बोले खाला, तुम जानती हो की मेरी जुम्मन से गारी दोस्ती है, खाला ने गंभीर स्वर मे कहा बेटा, दोस्ती के लिए कोई अपना इमान नहीं बेचता, पंच के दिल में खुदा बसता है, पंचों के मुह से जो बात निकलती है, वह खुदा की तरप से निकलती है, अलगू चौधरी सरपंच हुए, रामधन मिश्र और जुम्मन के दूसरे विरोधियों ने बु पंच बन पड़ा, तुम्हारी सेवा करते रहे हैं, मगर इस समय तुम और बूरी खाला, दोनों हमारी निगाह में बराबर हो, तुमको पंचों से जो कुछ हर्ज करनी हो, करो, जुम्मन को पूरा विश्वास था कि अब बाजी मेरी है, अलगू यह सब दिखावे की बाते कर रहा है, अतयव शांत चित होकर बोले पंचों, तीन साल हुए खाला जान ने अपनी जायदाद मेरे नाम हिब्बा कर दी थी, मैंने उन्हें ताहयात खाना कपड़ा देना कबूल किया था, खुदा गवाह है, आज तक मैंने खाला जान को कोई तकलीप नहीं दी, मैं उन की खिगमत करना मेरा फर्ज है, मगर और तो में जरा अन्बन रहती है, उसमें मेरा क्या बस है? खाला जान मुझ से महवार खर्च अलग मांगती है, जायदाद जितनी है, वह पंचों से छिपी नहीं, उससे इतना मुनाफा नहीं होता है कि महवार खर्च दे सकूं, इसके अलावा हिबा नामे में महवार खर्च का कोई जिकर नहीं, नहीं तुम्हें भूल कर भी इस जहमेले में न पढ़ता, बस, मुझे यही कहना है, आइंदा पंचों का अख्तियार है, जो फैसला चाहें, करें, अलगू चोधरी को हमेशा कचहरी से काम पढ़ता था, अतएव पूरा कानून यादमी था, उसने जुम्मन से जिरह शुरू की, एक-एक प्रशन जुम्मन के हिरदय पर हथोड़े की चोट की तरह परता था, रामधन में शरह इन प्रशनों पर मुगध हुए जाते थे, जुम्मन चके थे कि अलगू को क्या हो गया, अभी यह लगू मेर साथ बैठा हुआ कैसी कैसी बाते कर रहा था, इतनी ही देर में ऐसी काया प्लट हो गई कि मेरी जड़ खोदने पर तुला हुआ है, न मालूम कप की कसर यह निकाल रहा है, क्या इतने दिनों की दोस्ती कुछ भी काम ना आवेगी, जुम्मन शेक तो इसी संकल्प विकल्प में पड़े हुए थे कि इतनी में अलगू ने फैसला सुनाया, जुम्मन शेक पंचो ने इस मामले पर विचार किया, उन्हें यह नीती संगत मालूम होता है कि खाला जान को महवार खर्च दिया जाए, हमारा विचार है कि खाला की जायदाद से इतना मुनाफा अवश्य हो यह फैसला सुनते ही जुम्मन सन्नाटे में आ गए, जो अपना मित्र हो, वह शत्रू का व्यवहार करे और गले पर छुरी फेरे, इसे समय के हेर फेर के सिवा और क्या कहें, जिस पर पूरा भरोसा था, उसने समय पढ़ने पर धोखा दिया, ऐसे ही अवसरों पर जूठे कोप क्यों होता? यह है जापले गादी व्यादियां दुशकर्मों के ही दंड हैं, मगर रामधन मिश्र और अन्यपंच लगू चोधरी की सनीती परायनता की प्रशंसा जी खोल कर कर रहे थे, वे कहते थे इसका नाम पंचायत है, दूद का दूद और पानी का पानी कर दिय दोस्ती, दोस्ती की जगह है, किन्तू धर्म का पालन करना मुख्य है, ऐसे ही सत्यवादियों के बल पर प्रित्वी ठहरी है, नहीं तो वह कप की रसातल को चली जाती, इस फैसले ने अलगू और जुमन की दोस्ती की जड़ हिला दी, अब वे साथ साथ बाते करते नहीं द दिखाई देते, इतना पुराना मित्रता रूपी व्रिक्ष सत्य का एक जोंका भी न सह सका, सचमुच वह बालू की ही जमीन पर खड़ा था, उनमें अब्शिष्ट चार का धिक व्यवहार होने लगा, एक दूसरे की आवभगत जादा करने लगा, वे मिलते जुलते थे, म इसी तरह बदला लेने का अवसर मिले, अच्छे कामों की सिध्धी में बड़ी देर लगती है, पर बुरे कामों की सिध्धी में यह बात नहीं होती, जुमन को भी बदला लेने का अवसर जल्द ही मिल गया, पिछले साल लगू चौधरी बटेसर से बैलों की एक बहुत अंचायत के एक महीने के बाद इस जोडी का एक बैल मर गया, जुमन ने दोस्तों से कहा यह दगाबाजी की सजा है, इनसान सब रभली ही कर जाए, पर खुदाने एक बद सब देखता है, अलगू को संदेह हुआ की जुमन ने बैल को विश दिला दिया है, चौधराइन ने भी जुमन पर ही इस दुरघटना का दोशार उपन किया, उसने कहा जुमन ने कुछ कर करा दिया है, चौधराइन और करीमन में इस विशय पर एक दिन खुब ही वाद विवाद हुआ, दोनों देवियों ने शब्द बाहुलली की नदी बहादी, व्यंग्य, वक्रोक्ती, अन्योक्ती और उपमा आदी अलंकारों में बाते हुई, जुमन ने किसी तरह शांती स्थापित की, उन्होंने अपनी पत्नी को डांट डपट कर समझा दिया, वह उसे उस रणभूमी से हटा भी ले गए, उधर लगू चौधरी ने समझाने बुझाने का काम अपने तर्क वह का गारी हांकते थे, गाउं के गुरगी लाद कर मंडी ले जाते, मंडी से तेल, नमक भर लाते, और गाउं में बेचते, इस बैल पर उनका मन लहराया, उन्होंने सोचा, यह बैल हाथ लगे तो दिन भर में बेखटके तीन खेप हों, आज कल तो एक ही खेप में लाले पड़े रहते हैं, बैल देखा, गारी में दोडाया, बाल भौरी की पहचान कराई, मोल तोल किया और उसे लाकर द्वार पर बांध ही दिया, एक महीने में दाम चुकाने का वादा ठहरा, चौधरी को भी गरज थी ही, घाटे की परवा न की, समझू साहुने नया बैल पाय तो लगे उसे रगेदने, वह दिन में तीन-तीन, चार-चार खेपें करने लगे, न चारे की फिक्र थी, न पानी की, बस खेपों से काम था, मंदी ले गए, वहां कुछ सूखा भूसा सामने डाल दिया, बेचारा जानवर अभी दंभी न लेने पाया था कि फिर जोत दिया अलगू चौधरी के घर था तो चैन की बंशी बजती थी, बैलराम छठे चमाहे कभी बहली में जोते जाते थे, खूब उछलते कूदते और कोसों तक दोरते चले जाते थे, वहां बैलराम का राते बथा साप पानी, दली हुई अरहर की डाल, और भूसे के साथ खली, और यही नहीं, कभी कभी गी का स्वाद भी चकने को मिल जाता था, शाम सबेर एक आदमी खरहरे करता, पोचता और सहलाता था, कहां आवसुख चैन, कहां यहाठों पहर की खपत, महीने भर ही में वहा पिस्सा गया, एकका जुआ देखते ही उसका लहू सूख जाता था, एक ए दिन चौती खेप में साहु जी ने दूना बोज लादा, दिन भर का थका जानवर, पैरना उठते थे, पर साहु जी कोड़े फटकारने लगे, बस, फिर क्या था, बैल कलेजा तोड़ कर चला, कुछ दूर दोड़ा, और चाहा की जरा दम ले लूँ, पर साहु जी को पहुचने की फिक्र थी, अतयव उन्होंने कई कोड़े बड़ी निर्दैता से फटकारे, बैल ने एक बार फिर जोड लगाया, पर अपकी बार शक्ती ने जवाब दे दिया, वह धरती पर गिर पड़ा, और ऐसा गिरा की फिर ना उठा, साहु जी ने बहुत पीता, कर अलग किया, और सोचने लगे की गाड़ी कैसे घर पहुचे, बहुत चीखे चिलाए, पर देहात का रास्ता बच्चों की आँख की तरसांज होते ही बंध हो जाता है, कोई नजर ना आया, आसपास कोई गाव भी न था, मारे करोद की उन्होंने मरे हुए बैल पर और तरसाहुजी खूब जले भुने, कई बोरे गुड़ और कई पीपगी उन्होंने बेचे थे, दो धाई सो रुपी कमर में बंधे थे, इसके सिवा गाड़ी पर कई बोरे नमके थे, अतयव छोड़ कर जा भी न सकते थे, लाचार बेचारे गाड़ी पर ही लेट गए, वही रत जगा करने की ठानली, चिलंपी, गाया, फिर हुक कापिया, इस तरह साहुजी आधी राद तक नींद को बहलाते रहे, अपनी जान में तुवह जागते ही रहे, पर पौफटते ही जो नींद तूटी और कमर पर हाथ रखा, तो थेली गायब, घबरा करिधर उधर देख तो कई कनस्तर तेल भी नदारत, अपसोस में बेचारे ने सिरपीट लिया और पचार खाने लगा, प्रातहकाल रोते बिलखते घर पहुचे, सहुआइन ने जब यह बुरी सुनावनी सुनी, तब पहले तो रोई, फिर अलगू चौधरी को गालिया देने लगी, निगोड पहले ने ऐसा कुल अच्छनी बैल दिया की जनम भर की कमाई लुट गई, इस घटना को हुए कई महीने बीत गए, अलगू जब अपने बैल के दाम मांगते तब साहु और सहुआइन, दोनों ही जहल लाए हुए कुत्ते की तरह चड़ बैठते और अंडबंड बकने लगत अले वाह, यहां तो सारे जनम की कमाई लुट गई, सत्यानाश हो गया, इन्हें दामों की पड़ी है, मुर्दा बैल दिया था, उस पर दाम मांगने चले हैं, आखों में धूल जूंक दी, सत्यानाशी बैल गले बांध दिया, हमें निरापोंगा ही समझ लिया है, हम भी ब पनिये के बच्चे हैं, ऐसे बुद्धू कहीं और होंगे, पहले जाकर किसी गड़हे में मुधो आओ, तब दाम लेना, नजी मानता हो, तो हमारा बैल खोल ले जाओ, महीना भर के बदले दो महीना जोत लो, और क्या लोगे? चौधरी के अशुप चिंतकों की कमी न थी, ऐसे अवसरों पर वे भी एक अत्र हो जाते और साहू जी के बर्राने की पुष्टी करते, परंतु डेड़ सो रुपे से इस तरह हाथ धो लेना आसान न था, एक बार वह भी गरम पड़े, साहू जी बिगर कर लाठी ढूढने घर में चले गए, अब सहुआ इनने मैदान लिया, प्रशनोत्तर होते होते हाथा पाई की नौबता पहुची, सहुआ इनने घर में घुसकर किवार बंद कर लिये, शोर गुल सुनकर गाव के भले मानस जमा हो गए, उन्होंने दोनु को समझाया, साहू जी को दिलासा देक घर से निकाला, वह परामर्श देने लगे कि इस थरह से काम न चलेगा, पंचायत कर लो, जो कुछ तै हो जाए, उसे स्विकार कर लो, साहू जी राजी हो गए, अलगूने भी हामी भर ली, पंचायत की तैयारियां होने लगी, दोनों पक्षों ने अपने अपने दल बनान शुरू किये, इसके बाद तीसरे दिन उसी व्रिक्ष के नीचे पंचायत बैठी, वही संध्या का समय था, खेतों में कवे पंचायत कर रहे थे, विवाद अग्रस्त विशय था यह की मटर की फलियों पर उनका कोई स्वत्व है या नहीं, और जब तक यह प्रशन हल न हो जाए, तब तक वे रखवाले की पुकार पर अपनी अप्रसन्नता प्रकट करना आवश्यक समझते थे, पेड की डालियों पर बैठी शुक मंडली में या प्रशन छिड़ा हुआ था कि मनुश्यों को उन्हें बेमुरौवत कहने का क्या अधिकार है, जब उन्हें स्वयम अपने मित्रों से दगा करने में भी संकोच नहीं होता, पंचायत बैठ गई, तो रामधन मिश्र ने कहा अपदेरी क्या है, पंचों का चुनाव हो जाना चाहिए, बोलो चौधरी, किस किस को पंच बदते हो, अलगू ने दीन भाव से कहा समझू साहू ही चुनले, समझू खड़े हुए और कड़क कर बोले मेरी ओर से जुम्मन शेक, जुम्मन का नाम सुनते ही अलगू चौधरी का कलेजा धक धक करने लगा, मानो किसी ने अचानक थपड मार दिया हो, रामधन अलगू के मित्र थे, वह बात को ताड़ गए, पूछा क्यों चौधरी तुम्हे क कोई उज्र तो नहीं, चौधरी ने निराश होकर कहा नहीं, मुझे क्या उज्र होगा? अपने उत्तरदाईत्व का ग्यान बहुधा हमारे संकुचित व्यवहारों का सुधारक होता है, जब हम राह भूल कर भटकने लगते हैं तब यही ग्यान हमारा विश्वस्निय शांती कुटी में बैठा हुआ कितनी धरिष्टता और स्वतंत्रता के साथ अपनी प्रबल लेखनी से मंत्री मंडल पर आक्रमन करता है, परंतु ऐसे अवसर आते हैं, जब वह स्वयम मंत्री मंडल में सम्मिलत होता है, मंडल के भवन में पग धरते ही उसकी लेखनी कितनी मर्मग्य, कितनी विचारशील, कितनी नियाय परायन हो जाती है, इसका कारण उत्तरदाईत्व का ज्यान है, नव्युवक्युवा वस्था में कितना उदंड रहता है, मातापिता उसकी, और से कितने चिंतित रहते हैं, वे उसे कुल कलंक समझते हैं, परंतु थोड़े ही समय में परिवार का बोज सिर पर पढ़ते ही वह व्यवस्थित चित उनमत्ति वक कितना धैरेशील, कैसा शांत चित हो जाता है, यह भी उत्तरदाईत्व के ज्यान का फल है, जुम्मन शेक के मन में भी सरपंच का उच्च स्थान ग्रहन करते ही अपनी जिम्मिदारी का भाव पैदा हुआ, उसने सोचा, मैं इस वक्त न्याय और धर्म के सरवोच चासन पर बैठा हूँ, मेरे मुह से इस समय जो कुछ निकलेगा, वह देवानी के सद्रिश है और देवानी में मेरे मनों विकारों का कदापी समावेश न होना चाहिए, मुझे सत्य से जो भर भी टलना उच्चित नहीं, पंचो ने दोनों पक्षों से सवाल जवाब करने शुरू किये, बहुत देर तक दोनों दल अपने अपने पक्ष का समर्थन करते रहे, इस विशय में तो सबसहमत थे कि समझू को बैल का मूल्य देना चाहिए, परन्तु दो महाशय इस कारण रियायत करन चाहते थे कि बैल के मर जाने से समझू को हानी हुई, इसके प्रतिकूल दो सब्यमूल के अतिरिक्त समझू को दंड भी देना चाहते थे, जिससे फिर किसी को पशुओं के साथ ऐसी निर्दैता करने का साहस न हो, अंत में जुमन ने फैसला सुनाया, अलगू चौधरी और समझू साहू, पंचो ने तुम्हारे मामले पर अच्छी तरह विचार किया, समझू को उचित है कि बैल का पूरा दाम दें, जिस वक्त उन्होंने बैल लिया, उसे कोई बिमारी न थी, अगर उसी समय दाम दे दिये जाते, तो आज समझू उसे फेर लेने का आग्रह न करत बैल की मृत्यू केवल इस कारण हुई कि उससे बड़ा कठिन परिश्रम लिया गया, और उसके दाने चारे का कोई अच्छा प्रबंध न किया गया, रामधन मिश्र बोले समझू ने बैल को जान बूझ कर मारा है, अतएव उससे दंड लेना चाहिए, जुमन बोले यह अलगू चौधरी की इच्छा पर निर्वर है, यह रियायत करें, तोन की भल मनसी, अलगू चौधरी फूले न समाये, उठ खड़े हुए और जोर से बोले पंच परमेश्वर की जय, इसके साथ ही चारों ओर से प्रतिध्वनी हुई पंच परमेश्वर की जय, प्रति एक म अनुष्य जुम्मन की नीती को सराहता थाई से कहते हैं न्याये, यह मनुष्य का काम नहीं, पंच में परमेश्वर वास करते हैं, यह उन्ही की महिमा है, पंच के सामने खोटे को कौन खरा कह सकता है, थोड़ी देर बाद जुम्मन अलगू के पास आये और उनके गले पट कर बोले भईया, जब से तुमने मेरी पंचायत की तब से मैं तुम्हारा प्रान घहा तक शत्रू बन गया था, पर आज मुझे ग्यात हुआ की पंच के पट पर बैट करना कोई किसी का दोस्त होता है, ना दुशमन, न्याय के सिवाउ से और कुछ नहीं सूझता, आज मुझे विश्वास हो गया की पंच की जबान से खुदा बोलता है, अलगूरों ने लगे, इस पानी से दोनों के दिलों का मैल धुल गया, मितरता की मुर्जाई हुई लता फिर हरी हो गई, साराज का अंत, धन्यवाद